अगर आपको लगता है कि सॉल्ट हमेशा न्यूट्रल होते हैं तो आप हैरान होने के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि देखिए सॉल्ट एसिडिक और बेसिक दोनों हो सकते हैं। और इस वीडियो में हम कुछ ऐसे सॉल्ट लेंगे और इनकी नेचर को पहचानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए सबसे पहले इस चीज से शुरू करते हैं जो हमें पहले से मालूम है, यानी हमें ये मालूम है कि एसिड और बेस जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो ये एक दूसरे के असर को ख़त्म कर देते हैं, यानी न्यूट्रलाइज कर देते हैं। इनके दरमियान न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन अमल में आता है और इसके नतीजे में हमें सॉल्ट और पानी मिलता है। हम इसकी कुछ मिसालें भी देखेंगे, जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड जब सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस के साथ रिएक्ट करता है तो इसके नतीजे में हमें सॉल्ट सोडियम क्लोराइड मिलता है। अच्छा, अब सोडियम क्लोराइड एक न्यूट्रल सॉल्ट है, जिसका मतलब ये हुआ कि जब हम पानी में सोडियम क्लोराइड डालेंगे तो ना तो ये H पॉजिटिव आयन की कंसंट्रेशन में इजाफा करेगा और ना ही OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन में इजाफा करेगा, इसलिए हम इसे एक न्यूट्रल सॉल्ट कहते हैं। लेकिन देखिए यहाँ गौर करने की बात यह है कि HCl एक ताकतवर एसिड है, यानी स्ट्रॉन्ग एसिड है, और सोडियम हाइड्रोक्साइड भी एक ताकतवर बेस है, यानी एक स्ट्रॉन्ग बेस है। तो यहाँ मेरे बताने का मतलब ये है कि एक ताकतवर एसिड और एक ताकतवर बेस के आपस में रिएक्शन के नतीजे में जो सॉल्ट बनता है वो न्यूट्रल होता है, चूंकि इन एसिड और बेस ने एक दूसरे के असर को बराबर तौर पर खत्म कर दिया होता है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि जब एक ताकतवर एसिड एक कमजोर बेस के साथ रिएक्ट करता है तो इसके नतीजे में बनने वाला सॉल्ट अब अपने ताकतवर पेरेंट की खसूसियत अपनाएगा। पेरेंट एक अंग्रेजी का लफ्ज है जिसका मतलब होता है वालिदैन। तो यहाँ पर सॉल्ट का पेरेंट वो एसिड और वो बेस है जिसके रिएक्शन के नतीजे में यह सॉल्ट बनता है। खैर, तो हम अपनी बात पर वापस आते हैं कि जब एक ताकतवर एसिड एक कमजोर बेस के साथ रिएक्ट करता है तो इसके नतीजे में बनने वाला सॉल्ट अपने ताकतवर पेरेंट की खसूसियत अपनाएगा, यानी कि ये थोड़ा सा एसिडिक होगा क्योंकि ताकतवर पेरेंट इसका एसिड था। दूसरी जगह देखें तो जब हमारे पास एक कमजोर एसिड एक ताकतवर बेस के साथ रिएक्ट करेगा तो तब भी बनने वाला सॉल्ट अब अपने ताकतवर पेरेंट की खसूसियत अपनाएगा, यानी इधर इसका नेचर थोड़ा सा बेसिक होगा। अब अगर आप ये अंदाजा लगा रहे हैं कि एक कमजोर एसिड कमजोर बेस के साथ रिएक्ट करके एक न्यूट्रल सॉल्ट बनाता है तो ये बिल्कुल गलत अंदाजा है। देखिए, इस चीज को समझने के लिए हमें दूसरी बहुत सी चीजों पर बात करनी होगी, लेकिन इस वीडियो में हम इसका तज़किरा नहीं करेंगे। हम इस पूरे मौजू पर एक अलग से वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो में आज हम सिर्फ इन तीन पहलुओं पर ही बातचीत करेंगे। लिहाजा इस वीडियो में हम सिर्फ कुछ सॉल्ट्स लेंगे और इस टेबल के मुताबिक इनकी नेचर को पहचानने की कोशिश करेंगे। तो चले आए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमें एक सोडियम एसीटेट दिया हुआ है।
अब किस तरह हम इस सॉल्ट के नेचर को मालूम करें कि ये एसिडिक है या बेसिक है, या हो सकता है ये न्यूट्रल हो, लेकिन हम पता कैसे करेंगे? देखिए, ये मालूम करने के लिए सबसे पहले तो मुझे ये मालूम करना होगा कि इस सॉल्ट को बनाने के लिए कौन से एसिड और कौन से बेस ने आपस में रिएक्ट किया था। फिर इस एसिड और बेस की नेचर मालूम करने के बाद मैं ये बात बता सकती हूँ कि इस सॉल्ट का नेचर क्या होगा। तो क्यों ना आप इस वीडियो को रोकें और खुद से ये मालूम करने की कोशिश करें कि कौन सा एसिड और कौन सी बेस आपस में रिएक्ट करेगा ताकि मुझे ये वाला सॉल्ट दे सके। अब अगर आप कोशिश कर चुके हैं तो चले आए आगे देखते हैं। हम जानते हैं कि एसिड और बेस के आयंस आपस में एक दूसरे से अपनी जगह का तबादला करते हैं, तब जाकर हमें सॉल्ट और पानी मिलता है। तो वापस एसिड और बेस हासिल करने के लिए हम सॉल्ट और पानी के आयंस का आपस में तबादला करवा सकते हैं। तो चले जरा ये करके देखते हैं। तो पानी यानी H2O को इस तरह से भी लिख सकते हैं कि HOH। तो अब इन दोनों के आयंस लिखते हैं। तो सॉल्ट के आयंस होंगे एसीटेट नेगेटिव आयन यानी CH3COO नेगेटिव और सोडियम पॉजिटिव आयन। और पानी के आयंस को भी इसी तरह लिख सकते हैं यानी H पॉजिटिव आयन और हाइड्रोक्साइड नेगेटिव आयन। चलिए अब इन आयंस का आपस में तबादला कर देते हैं ताकि हम एसिड और बेस तक पहुंच सकें। तो इस बार मैं एसीटेट आयन को H पॉजिटिव आयन के साथ लिखूंगी। अब जब मैं इन्हें कंबाइन कर दूंगी तो मुझे मिलेगा CH3COOH और ये होगा हमारा एसिड। और अब मैं इस सोडियम आयन को हाइड्रोक्साइड के साथ मिला दूंगी तो मुझे मिलेगा सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि हमारा बेस है। इसका मतलब ये हुआ कि अब तक हमने दिए गए सॉल्ट सोडियम एसीटेट के पेरेंट एसिड और बेस को निकाल लिया है, यानी कि हमारा पहला मरहला तो हल हो गया है। अब दूसरे मरहले की तरफ चलते हैं। हमें इस एसिड और बेस की नेचर मालूम करनी है, यानी कि हमें ये मालूम करना है कि इनमें से कौन ताकतवर है और कौन कमजोर है। तो क्या आप इस वीडियो को रोक कर ये खुद से बताने की कोशिश कर सकते हैं? अगर आप कोशिश कर चुके हैं तो चलिए आए मिलकर देखते हैं। शायद आपको याद हो कि ये सोडियम हाइड्रोक्साइड एक ताकतवर बेस है। ताकतवर से मुराद ये है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के तमाम मॉलिक्यूल सोडियम और हाइड्रोक्साइड आयन में टूट जाएंगे या कह लें कि डिसोसिएट हो जाएंगे। और अगर आप याद नहीं कर पा रहे कि ताकतवर और कमजोर एसिड होने से क्या मुराद है तो घबराने की बात नहीं है, हम इस पूरे मौजू पर एक और वीडियो में बात कर चुके हैं। तो मेरा मशवरा आपको ये होगा कि आप उस वीडियो को देखें और फिर वापस आकर ये वाली वीडियो देखें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। खैर, तो अब अगर आप पहले से ही इस बारे में आगे ही रखते हैं तो हम आगे चलते हैं। यहाँ हमारे पास जो एसिड है वो एसिटिक एसिड है और आपको याद होगा कि ये एक कमजोर एसिड है। अब इस एसिड के कमजोर होने से मुराद ये है कि इस एसिड के तमाम मॉलिक्यूल्स आयन में नहीं टूटेंगे या डिसोसिएट नहीं होंगे, इस एसिड का थोड़ा सा हिस्सा टूटेगा। अब चूंकि हम इस पेरेंट एसिड और बेस की नेचर के बारे में जान चुके हैं तो क्या आप इस सॉल्ट की नेचर का अंदाजा लगा सकते हैं?
हमने पहले देखा था कि सॉल्ट की नेचर का इन्हिसार ताकतवर पेरेंट की नेचर पर होता है। तो यहाँ हमारे पास कमजोर एसिड है लेकिन बेस ताकतवर है, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा ये सॉल्ट भी बेसिक नेचर का होगा, यानी हमारे पास एक बेसिक सॉल्ट है। तो देखिए, इसे हल करने में पहला मरहला था कि दिए गए सॉल्ट के बारे में हमें ये मालूम करने की कोशिश करनी थी कि किस एसिड और बेस के रिएक्शन के नतीजे में ये सॉल्ट बना है। फिर दूसरे मरहले में हमें ये मालूम करना था कि दिए गए एसिड और बेस की नेचर क्या है। और तीसरे मरहले में हमें ये मालूम करना था कि अब सॉल्ट की नेचर क्या है। तो चलें अब एक और मिसाल हल करने की कोशिश करते हैं। इस बार मेरे पास सॉल्ट अमोनियम क्लोराइड है और मुझे इसकी नेचर मालूम करना है। तो क्या आप वीडियो रोक कर खुद से इस सवाल का जवाब दे सकते हैं? क्योंकि सारे मरहले तो मैंने आपको पहले ही बता दिए हैं कि आप किस तरह पता लगाएंगे। तो अब अगर आप कोशिश कर चुके हैं तो चलिए मिलकर देखते हैं। तो पहले मरहले में हमने ये देखना है कि किस एसिड और बेस के रिएक्शन के नतीजे में ये सॉल्ट बना है, है ना। तो चलिए पानी और सॉल्ट के आयंस लिख लेते हैं। इस सॉल्ट से हमें अमोनियम आयन यानी एन एच फोर प्लस और क्लोराइड माइनस आयन मिलेंगे और पानी से हमें एच पॉजिटिव आयन और हाइड्रोक्साइड नेगेटिव आयन मिलेंगे। अगर हम इन आयंस का तबादला करवाएं यानी इन्हें एक्सचेंज करें तो आपके पास अमोनियम आयन मौजूद है और ये हाइड्रोक्साइड आयन से मिल सकता है। अब ये जब हाइड्रोक्साइड आयन से मिलेगा तो इसके नतीजे में हमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिलेगा जो कि एक बेस है। चूंकि इसके पास OH जो मौजूद है इसलिए ये एक बेस है। अब इसी तरह क्लोराइड आयन H पॉजिटिव आयन से मिलेगा या कह लें कि कंबाइन होगा। इसके नतीजे में मुझे हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिलेगा। तो जनाब ये था पहला मरहला जिसमें हमने दिए गए सॉल्ट से पेरेंट एसिड और पेरेंट बेस मालूम किए हैं। अब दूसरे मरहले में हमने एसिड और बेस की नेचर मालूम करना है। हम जानते हैं कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक ताकतवर एसिड है क्योंकि ये मुकम्मल तौर पर आयंस में टूट जाता है। और पहले हमने ये भी देखा था कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड एक कमजोर बेस है क्योंकि ये मुकम्मल तौर पर आयंस में नहीं टूटता या कह लें कि मुकम्मल तौर पर डिसोसिएट नहीं होता। इसके सिर्फ थोड़े से मॉलिक्यूल्स ही आयंस में टूटते हैं। यानी हमारे पास एक ताकतवर एसिड और एक कमजोर बेस है जो कि एक दूसरे के साथ रिएक्ट करके हमें ये सॉल्ट दे रहे हैं। अब तीसरे मरहले में हमें ये मालूम करना है कि इस सॉल्ट का नेचर क्या होगा। तो देखिए हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि सॉल्ट के नेचर का इन्हिसार ताकतवर पेरेंट की नेचर पर होता है। तो यहाँ हमारे पास एक कमजोर बेस है लेकिन एसिड बहुत ताकतवर है, यानी यहाँ पर ताकतवर पेरेंट एक एसिड है। तो हमारा जवाब है कि ये सॉल्ट एसिडिक नेचर का होगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि अगर आपका ये ख्याल था कि सॉल्ट सिर्फ न्यूट्रल हो सकते हैं तो इस वीडियो के बाद ये ख्याल थोड़ा सा तब्दील जरूर हुआ होगा। और अगर अब भी ये ख्याल तब्दील नहीं हुआ तो मेरा आपको मशवरा है दोबारा से ये वीडियो देखें।